हेलो एवरिवन माई नेम ही चंदन सेंग एन आम एर इंगलिस ट्रेनर गाइस आज किस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूं फेल टू के बारे में जिया दोस्तों फेल टू हाला कि सबको पता है फेल टू क्या होता है फिर भी जो बिगनर्स है जो न्यूस पेपर Of course मतलब है tina to not succeed याईनि कि आप success नहीं हो पाते हैं किसी काम को करने में आप ars Peroff old हो जाते हैं तो अगर आप चाहे तो spoken English में भी fail to का इस्तमाल कर सकते हैं जब भी आप किसी से बात करें तो आप fail to का इस्तमाल करें अगर आप किसी काम में और सफल हो गए हो तू तू देखिए fail to अगर आप structure की रूप में देखें तो सबसे पहले subject जैसा tense है वैसा helping verb लगाएं आप fail है तो fail, fails, failed आप कर सकते हैं तो fail to फिर verb की first form object जैसे एक sentence है कि इस company has failed to convince its consumers यनि कि ये जो company है वो fail हो चुकी है ये present perfect है कि fail हो चुकी है क्या करने में fail हो चुकी है to convince its consumers अपने consumers को convince करने में fail हो चुकी है यनि कि असफल हो चुकी है एक और देखिए ये एक newspaper में sentence था if the state government fails to take any stand यहनि कि अगर state government जो है कोई stand लेने में कोई फैसला लेने में अगर fail हो जाती है they would go against the government in the assembly polls तो कुछ लोगों के बारे हैं बात हो रही हैं कि कुछ ऐसे लोग हैं they would go against वो against चले जाएंगे खिलाब चले जाएंगे government के in the assembly poll जो assembly का election जो होगा उसमें वो government के खिलाब चले जाएंगे यह would इसले कि probability chances के बात है तो ऐसे भी इस्तमाल होता है इसका एक और है आप spoken English में ऐसे बोल सकते हैं कि she failed to arrive on time यानि कि उसे समय पर आना था लेकिन समय पर आने में वो fail हो गई यानि कि उसफल हो गई तो किसी काम को करने में आप fail हो गए तो आप fail के बाद to का इस्तमाल करेंगे मैं उसे convince करने में fail हो गया I failed to convince him या her वह इस घर को खरीदने में उसफल हो गया तो आप कह सकते कि he failed to buy this house तो अपने हिसाब से spoken English में भी आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं positive हो negative हो tense के हिसाब से आप कर सकते हैं कि क्या तुम उस घर को खरीदने में fail हो गए did you fail to buy that house क्या तुम उस लड़की को convince करने में fail हो गए did you fail to convince that girl ऐसे कर क्या बात कर सकते हैं तो एक छोड़ा से वीडियो है fail to के बारे में I hope आपको पसंद आया होगा तो आज के लिए बस इतना है मिलते हैं अगले वीडियो में till then take care, keep practicing and have fun अगर आप चाहें तो इसका एक screenshot ले सकते हैं friends Thank you guys हुआ हो मौश।